आज मैं आपके लिए Ramzan special make and freeze recipe लेके आई हूँ, जिसे हमने नाम दिया है Chicken Cigar. ये chicken की बनी है और ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस और बहुत ही सिंपल ये स्टेप्स हैं जो आसानी से आप फॉलो करके इसे बना सकते हैं और वन मंथ तक आराम से फ्रीज़ करके इसे स्टोर कर सकते हैं। Recipe इंटरेस्टिंग होने वाली है तो चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर देना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ इसे बनाने के लिए मैंने chicken ले लिया है बोनलेस जो है 250 ग्राम। उसके बाद मैंने इसमें डाला है one teaspoon ginger garlic paste, one teaspoon धनिया पाउडर है, वन टीस्पून ज़ीरा है, वन पिंच ऑफ हल्दी है और वन टीस्पून ही इसमें रेड चिली पाउडर जाएगा। उसके बाद इसमें एज़ पर टेस्ट आप नमक ऐड कर दें और आधे नींबू का रस ऐड कर दें। यहाँ पर इसमें दो एग भी हमें इसमें ऐड करने हैं, लेकिन पहले जो chicken है उसे मैं पीस कर रेडी कर लूँगी। मिक्सी का जार मेरा छोटा था इसलिए मैंने सब एक साथ ऐड नहीं किया। यहाँ पर chicken अच्छे से पिस चुका है तो यहाँ मैंने दो एग भी ऐड कर दिए हैं। अब यहाँ इसका जो टेक्सचर है वो क्रीमी टेक्सचर हो गया है, जो हमारे पाइप्स में भरने के लिए बहुत ही ईजी से हो जाएगा। ये chicken हमें बहुत ज़्यादा टाइट नहीं चाहिए क्योंकि हमें ये सिगार में भरना है और पाइपिंग बैग में मैं इसे डाल रही हूँ जिससे कि बहुत ही आसानी से हम उसमें फ़िल कर सकें। यहाँ देखिए मैंने एक पाइपिंग बैग में इसे फ़िल कर दिया है और अच्छे से ऊपर से इसे रबर बैंड से सिक्योर कर दिया है। जब हम इसे नीचे से कट करेंगे तो ये हवा निकल कर हमारा जो chicken का पेस्ट है वो आना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर इसकी टू कोन मैंने रेडी करके रख ली है और अब हम शीट्स रेडी कर रहे हैं। यहाँ पर मैंने वही स्प्रिंग रोल वाली शीट्स ली है। ये बड़े साइज़ की शीट्स हैं तो इसलिए मैंने इनको कट करके चार पीसेस में कर लिया है। तो यहाँ पर करीब 250 ग्राम chicken से मेरे thirty to thirty five chicken cigars ready हो गए थे। शीट्स मैंने कट कर ली है। यहाँ पर मैदा का मैंने गोल तैयार कर लिया है। अब ये मैंने रोल बनाने के लिए लिया है। आप चाहें तो कोई पेन या पेंसिल भी यूज़ कर सकते हैं। ये वही है जिससे नाइफ़ को शार्प किया जाता है। तो इससे मैं अपने सिगार रोल करूँगी। यहाँ आप देखें मैंने किस तरीके से रोल किया है। इसके ऊपर इसे रखा है और इस तरीके से रोल करते हुए लास्ट में आकर हम यहाँ पर जो हमने लाई तैयार की थी उसे यहाँ पर लगा देंगे और उसके बाद इसे आराम से निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत ही ईज़िली ये निकल जाता है और यहाँ पर हमारा chicken फिल करने के लिए एक रोल रेडी हो गया है। इसी तरीके से मैंने यहाँ पर सारे रोल रेडी कर लिए हैं और हमारा जो chicken है वो भी बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको फिल करना स्टार्ट करते हैं। नीचे से मैंने इसे छोटा सा कट कर लिया है जिससे कि chicken आसानी से निकल जाए। अब यहाँ देखिए इसमें ना आप दोनों तरफ से फिल करें, एक तरफ से फिल करने की कोशिश बिल्कुल नहीं करें एक तरफ से जब आधा फिल हो जाए फिर उसे हटाकर दूसरी साइड से फिल करें। अगर आप एक ही साइड से फिल करने की कोशिश करेंगे तो आपके जो ये रोल हैं ये बीच में से टूट जाएंगे। यहाँ देखिए ये सारे रेडी हो गए हैं और थोड़े से रोल मेरे ऐसे ही खाली बच गए थे। ये मैंने दो थोड़े से टूट भी गए थे, इन्हें मैंने सेपरेट रख लिया है। अब हम इनको फ्रीज़ कर लेते हैं। फ्रीज़ करने के लिए आप एक ट्रे ले लें, उस पर कोई भी बटर पेपर या फिर पॉलीथीन रख कर इस तरीके से सेपरेट सेपरेट रख दें। यहाँ ये अच्छे से फ्रीज़ हो गए हैं तो अब ये हम स्टोर कर सकते हैं और जब चाहे हम इसे फ्राई करके इंजॉय कर सकते हैं। स्टोर करने के लिए मैंने यहाँ पर एक बैग ले लिया है जिसमें मैं सबको रख दूँगी। अच्छा, अब ये आप फ्रीज़र में रख चुके हैं तो ये काफ़ी सॉलिड हो गए। अब आप इन्हें ऐसे ही डाल सकते हैं। अगर आप बग़ैर फ्रीज़र में सॉलिड कर इन्हें रखेंगे तो ये आपस में चिपक सकते हैं, इसलिए पहले फ्रीज़र में सेपरेट रख के सॉलिड ज़रूर कर लें। ये आपके वन मंथ के लिए बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। यहाँ पर मेरा वीडियो का क्लिप थोड़ा सा मिस हो गया था, जब मैं ऑयल में डाल रही थी तो वो रिकॉर्डिंग बंद हो गई। तो यहाँ देखिए मैंने जो मुझे फ्राई करने थे उन्हें मैंने ऑयल में डाला है और अब इन्हें गोल्डन होने तक हम फ्राई करेंगे। यहाँ ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो एक टिश्यू पेपर पे निकाल लें, एक्सेस ऑयल इनका निकल जाएगा। अब आप लोगों को Recipe अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। यहाँ देखिए मैंने इसे हरे धनिया से गार्निश करा है और उसके बाद आप इसे हरी चटनी या टमाटो सॉस अपनी कोई भी फेवरेट सॉस के साथ एंजॉय करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करिए, ऊपर आई बटन में अदर वीडियोस चेक करिए। यहाँ पर मेरी और भी वीडियोस हैं जो कि मेक एंड फ्रीज़ है, पराठा है, लच्छा पराठा है, chicken के समोसे हैं, काफ़ी सारी रेसिपीज़ मैंने यहाँ पर ऐड की हुई है, तो उन्हें आप ज़रूर चेकआउट करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। ये दोनों वीडियो देखना बिल्कुल नहीं भूलिए। मैं आपसे फिर मिलूंगी एक नई वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you for watching.